Bradman और लारा की कतार में होते Nimbalkar. निंबालकर का 443 रनों का स्कोर आज भी किसी टेस्ट न खेले हुए खिलाड़ी का सर्वाधिक स्कोर है। विधांशु कुमार। प्रद्युमन सिंह जी वल्द लखाजी राव सिंह जी थे तो काठियावाड़ टीम के क्रिकेट कप्तान, लेकिन ये उनका छोटा सा परिचय है। दुनिया उन्हें राजकोट के चौदहवें ठाकुर साहेब के नाम से जानती थी, यानी सौराष्ट्र क्षेत्र में संपन्न राजकोट प्रदेश के महाराजा धीराज ठाकुर साहेब प्रद्युमन सिंह जी। ये उन दिनों की बात है जब अंग्रेजों का शासन साल भर पहले ही खत्म हुआ था और उसके साथ ही रजवाड़े और राजघराने भी। ठाकुर साहेब कागज पर राजा नहीं रहे, लेकिन राजसी ठाट बाट, अहंकार और मान सम्मान की आदतें इतनी जल्दी कहाँ जाने वाली थीं। जाहिर है कि ठाकुर साहेब को न सुनने की आदत भी नहीं थी। दरअसल उनकी टीम दो दिनों से लगातार गेंदबाजी कर रही थी और महाराष्ट्र की टीम को आउट नहीं कर पा रही थी। महाराष्ट्र ने 800 रन से अधिक स्कोर कर लिया था। कमल भंडारकर ने 200 रन पीट डाले थे और शरद देवधर ने 90 रन बनाए थे। एक बल्लेबाज तो दो दिनों से बैटिंग कर रहा था और 400 रन से ऊपर नॉट आउट था। तीसरे दिन के चायकाल से पहले ठाकुर साहेब ने विरोधी कप्तान यशवंत गोखले को संदेश भिजवाया, पारी डिक्लेयर कीजिए, नहीं तो हम चले ट्रेन पकड़कर वापस राजकोट। गोखले और मैच के अधिकारियों ने ठाकुर साहेब से विनती की, बस दो ओवर और बॉलिंग कर ले, फिर पारी डिक्लेयर कर देंगे। ये दो ओवर बेशकीमती थे क्योंकि एक छोर पर टिके बल्लेबाज भाऊ साहेब बाबा साहेब Nimbalkar 443 रन बनाकर नॉट आउट थे। Nimbalkar ने 6 घंटे से अधिक बैटिंग करते हुए उनचास चौकों और एक छक्के की मदद से ये रन बनाए थे। वो किसी भी फर्स्ट क्लास पारी के सर्वाधिक स्कोर चार सौ बावन रन से मात्र 9 रन पीछे थे। 10 रन और बनाकर Nimbalkar के नाम नया विश्व रिकॉर्ड दर्ज होने वाला था। और Nimbalkar किसका रिकॉर्ड तोड़ने वाले थे? कोई और नहीं बल्कि क्रिकेट के बादशाह सर डॉन Bradman का। Bradman ने उन्नीस सौ उनतीस में न्यू साउथ वेल्स की बॉलिंग की कमर तोड़ते हुए चार सौ बावन नाबाद रन बनाए थे और अब ये रिकॉर्ड एक भारतीय के नाम होने वाला था। इसीलिए महाराष्ट्र ने दो ओवर और बैटिंग करने की गुजारिश की। क्रिकेट लेखक मार्टिन विलियमसन लिखते हैं कि इस पर ठाकुर साहेब का जवाब था कि और कितनी बैटिंग करोगे, हम फील्डिंग करते करते बोर हो गए हैं। महाराष्ट्र की टीम ने जब चाय के समय पारी घोषित नहीं की तो काठियावाड़ की टीम ने सचमुच बोरिया बिस्तर बांध लिया और निकल पड़ी स्टेशन की ओर। ठाकुर साहेब ने मैच फोरफीट कर दिया, यानी हार मान ली थी। इस तरह Bradman का वो रिकॉर्ड उस दिन टूटने से रह गया।
Nimbalkar ने बाद में एक इंटरव्यू में कहा था कि उन्हें तो रिकॉर्ड के बारे में पता ही नहीं था। कप्तान ने कहा था कि पिच पर टिके रहो और वो वैसा ही कर रहे थे। निंबालकर का कहना था कि अगर थोड़े पहले उन्हें रिकॉर्ड का पता चल जाता तो वो और तेजी से खेलते। वैसे रिकॉर्डों की बात करें तो क्रिकेट में बहुत रिकॉर्ड अब भी sachin tendulkar के नाम पर हैं। वनडे में सबसे ज्यादा रन और सबसे ज्यादा सेंचुरी जैसे रिकॉर्ड शायद सचिन से कोई नहीं छीन सकता। तमाम उपलब्धियां हासिल कर चुके सचिन से पूछें कि क्रिकेट में उनका सबसे पसंदीदा लम्हा क्या रहा है, तो वो इस लिस्ट में सबसे ऊपर रखते हैं ऑस्ट्रेलिया में सर डॉन Bradman के घर पर उनसे मुलाकात को। Bradman ने सचिन की शाहजहां वाली पारी को टीवी पर देखते हुए कहा था कि इसकी बैटिंग को देखकर मुझे अपनी बैटिंग की याद आती है। सचिन कहते हैं कि उस दिन Bradman के साथ एक ही सोफे पर बैठकर फोटो खिंचवाने का वो बेहद गर्व भरा लम्हा मानते हैं। बाद में इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि Bradman से इस तरह प्रशंसा पाना और उनसे मिलना उनके लिए तीर्थ यात्रा के बराबर था। लेकिन सचिन की तारीफ करने से 50 साल पहले Bradman ने किसी दूसरे भारतीय बल्लेबाज की भी प्रशंसा की थी। जी हाँ, Nimbalkar की ही। उन्होंने Nimbalkar को एक पत्र भेजा था जिसमें उन्होंने Nimbalkar की पारी की बहुत तारीफ की थी। Bradman ने लिखा था कि आपकी पारी तो मुझसे भी बेहतर थी। Nimbalkar ने बाद में कहा कि Bradman के नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड था और मेरे नाम महज भारतीय रिकॉर्ड, फिर भी उन्होंने मेरी पारी को बेहतर माना तो ये उनका बड़प्पन था। वैसे Nimbalkar का खेल सिर्फ एक पारी में सिमट कर रहने वाला नहीं था। कोल्हापुर में जन्मे Nimbalkar ने 1930 के दशक के आखिरी वर्षों में फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलना शुरू किया और अगले 30 साल तक वो टॉप लेवल क्रिकेट खेलते रहे। वो बल्लेबाज थे, मीडियम पेस बॉलिंग भी कर सकते थे और विकेट कीपिंग भी। अपने 30 साल के करियर में उन्होंने रणजी ट्रॉफी में छप्पन दशमलव सात दो के औसत से तीन हजार छह सौ सतासी रन बनाए, जिसमें 11 शतक शामिल थे। फर्स्ट क्लास क्रिकेट में Nimbalkar ने बावन दशमलव एक शून्य के औसत से चार हजार पाँच सौ सतहत्तर रन बनाए, इनमें 12 शतक शामिल थे। ये रिकॉर्ड Nimbalkar को रणजी ट्रॉफी के बेहतरीन बल्लेबाजों की लिस्ट में शामिल करता है। लेकिन उनके लिए दुख की बात यही थी कि इतने समय तक बढ़िया प्रदर्शन के बावजूद उन्हें भारतीय टेस्ट टीम में खेलने का मौका नहीं मिल पाया। वो सीजन दर सीजन लगातार बड़े स्कोर करते रहे, लेकिन न जाने क्यों सेलेक्टर्स की निगाहें उन पर कभी नहीं पड़ी। ले देकर उन्हें एक अनऑफिशियल टेस्ट में भारत के लिए खेलने का मौका मिला, जो कॉमनवेल्थ की टीम के खिलाफ 1948 उनचास के सीजन में खेला गया था। उस मैच में उन्होंने 48 रन बनाए थे। भारत के लिए कभी न खेल पाने का गम निंबालकर को रिटायर होने के बाद भी कचोटता रहा। वो कहते थे कि काश मुझे एक मौका मिला होता, लेकिन शायद मेरी किस्मत ही ऐसी थी। निम्बालकर का 443 रनों का स्कोर आज भी किसी टेस्ट न खेले हुए खिलाड़ी का सर्वाधिक स्कोर है। वहीं पारी में सर्वाधिक स्कोर का रिकॉर्ड अभी ब्रायन लारा के नाम पर है। जरा सोचिए कि ब्रैडमैन और लारा सरीखे बल्लेबाजों के बीच निम्बालकर का नाम कितना अच्छा लगता। शायद उनकी प्रतिभा का सही मूल्यांकन भी तभी हो सकता था।